Hello friends, welcome back to our YouTube channel Chambal GS academy पर। आशा करते हैं कि आप और आपका परिवार स्वस्थ होगा, अच्छा होगा। तो आइए दोस्तों, आज की इस क्लास में हम बात करेंगे फिल्म फेयर अवार्ड 2024 के बारे में। यह क्लास होगी वो आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी, इसलिए दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिए। तो आइए दोस्तों आज की क्लास को प्रारंभ करते हैं।
आज की इस क्लास में हम बात करेंगे 69वें फिल्म फेयर अवार्ड के बारे में। इसमें सबसे पहले देखते हैं कि फिल्म फेयर अवार्ड की शुरुआत सबसे पहले वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई, जब राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की स्थापना हुई थी। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि फिल्म फेयर पुरस्कार फिल्म फेयर पत्रिका द्वारा हिंदी फिल्म के विभिन्न क्षेत्रों में सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। आइए दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि 69वें नंबर के फिल्म फेयर पुरस्कार समारोह का आयोजन 27 से 28 जनवरी 2024 को गांधीनगर gujarat में 69वें फिल्म फेयर अवार्ड का आयोजन किया गया तथा इस कार्यक्रम की मेजबानी करण जौहर द्वारा की गई। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि बॉलीवुड अभिनेता रणबीर कपूर ने फिल्म एनिमल के लिए मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता, जबकि आलिया भट्ट ने रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि विधु विनोद चोपड़ा को फिल्म बारहवीं फेल के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला। आइए दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि इसके साथ ही ट्वेल्थ फेल मूवीज ने सर्वश्रेष्ठ पटकथा और सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार अपने नाम किया है। आइए दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि twelfth fail movies IPS Manoj Kumar Sharma की वास्तविक जीवन की कहानी के बारे में अनुराग पाठक की 2019 की नॉन फिक्शन किताब पर आधारित एक फिल्म है। आइए दोस्तों, इसके बाद 69वें फिल्म फेयर अवार्ड के विजेताओं की सूची में बात करते हैं। इसमें सबसे पहले देखते हैं कि 69वें फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड है वो ट्वेल्थ फेल मूवीज को दिया गया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड है वो विधु विनोद चोपड़ा को ट्वेल्थ फेल मूवीज के लिए दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि सर्वश्रेष्ठ पटकथा का अवार्ड है वो ट्वेल्थ फेल मूवीज को दिया गया।
आइए फ्रेंड्स, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि 69वें फिल्म फेयर अवार्ड में मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड है वो रणबीर कपूर को फिल्म एनिमल के लिए दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड आलिया भट्ट को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि 69वें फिल्म फेयर अवार्ड में सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार पुरुष श्रेणी में विक्की कौशल को फिल्म डंकी के लिए दिया गया। आइए फ्रेंड्स, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड है वो शबाना आजमी को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए दिया गया। आइए फ्रेंड्स, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड है वो जोराम देवाशीष मखीजा को प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि 69वें फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड है वो विक्रांत मैसी को ट्वेल्थ फेल मूवीज के लिए प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड है वो रानी मुखर्जी को मिसेज चटर्जी बनाम नॉर्वे के लिए प्रदान किया गया। आइए दोस्तों, इसके बाद 69वें फिल्म फेयर अवार्ड से संबंधित कुछ अन्य अवार्ड के बारे में देखते हैं। इसमें देखते हैं कि 69वें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट स्टोरी का अवार्ड अमित राय को फिल्म ओ एम जी टू के लिए प्रदान किया गया। आइए फ्रेंड्स, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि बेस्ट लिरिक्स का अवार्ड है वो अमिताभ भट्टाचार्य को तेरे वास्ते जरा हटके जरा बचके के लिए प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि 69वें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट म्यूजिक एल्बम का अवार्ड एनिमल मूवीज के लिए प्रीतम, विशाल मिश्रा, मनन भारद्वाज, श्रेयस पुराणिक, जानी, भूपिंदर बब्बल, आशिम कैमसन, हर्षवर्धन रामेश्वर और गुरिंदर सीगल को प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि best playback singer male category का अवार्ड भूपिंदर बब्बल को फिल्म एनिमल के लिए अर्जुन वैली के लिए प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि best playback singer female category में शिल्पा राव को पठान मूवीज के बेशरम रंग सॉन्ग के लिए प्रदान किया गया।
आइए फ्रेंड्स, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि बेस्ट डायलॉग का अवार्ड है वो इशिता मोइत्रा को फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि अपकमिंग म्यूजिक टैलेंट अर्थात आर डी बर्मन अवार्ड है वो श्रेयस पुराणिक को फिल्म एनिमल की सतरंगा के लिए प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि बेस्ट डेब्यू का अवार्ड मेल कैटेगरी में आदित्य रावल को फराज फिल्म के लिए प्रदान किया गया। आइए फ्रेंड्स, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि बेस्ट डेब्यू का अवार्ड फीमेल कैटेगरी में अलीजे अग्निहोत्री को फर्रे के लिए प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि बेस्ट डेब्यू डायरेक्टर का अवार्ड तरुण दुदेजा को धक धक के लिए प्रदान किया गया। नेक्स्ट देखते हैं कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है वो डेविड धवन को प्रदान किया गया।